Hello everyone, welcome to Online Study Point. आज है फोर्टीन्थ ऑफ जून और आज के इस वीडियो में हम फोर्टीन्थ ऑफ जून से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री PDF और पर डे के करंट अफेयर का ऑडियो भी मिल सकेगा। और यदि आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ना है तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और कल के लिए आप सभी का धन्यवाद। कल के वीडियो को दस हज़ार से अधिक लोगों ने लाइक किया तो उसके लिए thank you. और आज का ये वीडियो पसंद आए तो इसे भी लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस देश की नौसेना पहली फुली स्टील्थ वॉरशिप ये बना रही है? तो ये बनाया जा रहा है रशिया की नेवी के द्वारा। अब वॉर क्या होता है? वॉर यानी कि युद्ध, शिप यानी कि जहाज, आप सभी जानते हैं। तो कहने का मतलब है कि अपनी सुरक्षा के लिए जो कि बनाया जा रहा है रशिया की नेवी के द्वारा, तो इस नई तकनीक के माध्यम से इसका पता लगाना, मतलब कि पानी के अंदर इसका पता लगाना मुश्किल हो जाएगा। साथ ही नौसेना का ये जो जहाज है ये पनडुब्बी का पता लगा करके, पनडुब्बी आप सभी समझते हैं ये पानी के अंदर रहती है, तो इसका पता लगा करके इसे नष्ट करने में सक्षम है। साथ ही स्टील तकनीक से निर्मित ये जो जहाज है ये विमानों के राडार के द्वारा पता नहीं लगाया जा सकता। कहने का मतलब है कि ये राडार के कनेक्शन से दूर होगा, राडार के द्वारा इन्हें कैच नहीं किया जा सकेगा। इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ रशिया की नेवी के द्वारा बनाया जा रहा है फुली स्टील्थ वॉरशिप। तो अब हम जान लेते हैं रशिया के बारे में। रशिया जिसका कुछ हिस्सा एशिया महाद्वीप में आता है, जिसे हम साइबेरिया कहते हैं, और इसकी जो राजधानी है मॉस्को, ये आती है यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत। मॉस्को ये ग्लोबल ट्रैफिक इंडेक्स में पहले स्थान पर रहा है, दूसरे स्थान पर और भारत की तरफ से पहले स्थान पर रहा था मुंबई। और यहाँ की करेंसी क्या है? तो ये है रूबल। यहाँ की संसद का नाम क्या है? संसद का नाम है ड्यूमा। और यहाँ के प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। भारत और रशिया के बीच दो एक्सरसाइज होती है, एक है इंदिरा, दूसरी है एविया इंदिरा। ये जो आप देख रहे हैं कैस्पियन सी, जो कि दुनिया की सबसे खारे पानी की झील है, इसी कैस्पियन सी में हाल ही में प्रदूषण के चलते एक सौ सत्तर से अधिक सील्स ये मृत अवस्था में पाई गई थी। कैस्पियन सी के पास ही ये जो आप छोटा सा देख रहे हैं ये है अरल सी। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि किन दो देशों के बीच अरल सागर स्थित है, तो ये है उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान, इन दोनों देशों के बीच में ये स्थित है। कुछ करंट के क्वेश्चन हैं, जैसे कि रशिया के द्वारा स्वयं का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ये स्थापित करने की घोषणा की गई है और इसके चाइना के साथ अभी हाल फिलहाल संबंध भी अच्छे बनते जा रहे हैं। तो यदि देखा जाए तो रशिया और चाइना इनके बीच एक नदी है जिसका नाम है आमुर नदी। इन दोनों देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बनाती है। हाल ही में जो रशिया है ये ओपन स्काई ट्रिटी, इससे ये अलग भी हो चुका है।
अगला क्वेश्चन है, किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने 2030 तक एड्स को समाप्त करने के लिए एक राजनीतिक घोषणा को अपनाया है? तो ये अपनाया गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा, जिसे आप यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के नाम से जानते हैं। इन्होंने घोषणा की है कि आने वाले समय में, मतलब कि 2030 तक हम एड्स को समाप्त कर सकेंगे। एड्स क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, ये है इसकी फुल फॉर्म। किस वायरस से होता है? तो ये एचआईवी वायरस के कारण होता है। जैसे कि कोरोना के कारण आप जो बीमारी का नाम जान रहे हैं इसे आप कहते हैं कोरोना हो गया, जबकि ये है इसकी फुल फॉर्म। कोविड नाइन्टीन तो आप पढ़ते हैं, इसकी फुल फॉर्म बनती है कोरोना वायरस डिजीज़ नाइनटीन। नाइनटीन का मतलब है कि 2019 में इस बीमारी का पता लगाया गया था। ये है बीमारी का नाम और किस वायरस से हो रहा है, तो इस वायरस का नाम है सार्स कोव टू। ये है इस वायरस का नाम और ये है बीमारी का नाम। यहाँ हम बात कर रहे हैं एड्स की, तो इसी एड्स के प्रति लोगों को अवेयर करने के लिए, इस बीमारी के प्रति लोगों को अवेयर करने के लिए एक दिवस भी मनाया जाता है वर्ल्ड लेवल पर 1 दिसंबर को, वर्ल्ड एड्स डे। तो ये भी आप याद रख सकते हैं। और इसी को समाप्त करने की घोषणा ये की गई है यूएनजीए के द्वारा। तो ये संयुक्त राष्ट्र का ही एक हिस्सा है। इसकी स्थापना 1945 में हुई, हेडक्वार्टर स्थित है न्यूयॉर्क में। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में मालदीव के जो अब्दुल्ला शहीद हैं ये इसके डायरेक्टर जनरल बन गए हैं, तो ये एडिशनल तौर पर आप याद रखेंगे। और यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो मैं आप लोगों के सामने एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने जा रही हूँ। देखिए, किसी भी एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी होता है? GK और करंट अफेयर। ये दो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं किसी भी एग्ज़ाम के, क्योंकि इनसे रिलेटेड एग्ज़ाम में क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है। GK तो अनलिमिटेड है, आप कितना पढ़ेंगे और कहाँ से तैयार करेंगे, तो इसकी टेंशन अब आप भूल जाइए, क्योंकि हमारी एक्सपर्ट टीम के द्वारा आप लोगों के लिए GK से रिलेटेड 8000 One liner क्वेश्चन बैंक ये तैयार किया गया है। और संभावना ये है कि आपके एग्जाम में इस क्वेश्चन बैंक के बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन बैंक तैयार किया गया है इसकी प्राइस क्या है? देखिए, इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं रखी गई है, दो सौ, सौ पचास बिल्कुल नहीं है। आप लोगों की सहूलियत के हिसाब से इसका प्राइस मात्र रखा गया है इक्कीस रुपये का। इसमें आप लोगों को एक साल का फ्री करंट अफेयर भी मिल जाएगा। तो इक्कीस रुपये में इससे सस्ती नोट्स आप लोगों को नहीं मिल पाएगी। इसे आप परचेस करिए और पढ़िए। परचेस करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी हुई है, आप वहां जाकर के इसे परचेस कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, UNCTAD की पहली महिला महानिदेशक ये कौन बनी है? तो ये भी हाल ही में बन गई हैं रेबेका ग्रीनस्पैन, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है UNCTAD, इसका मतलब क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म बनती है United Nation Conference on Trade and Development.
ये है क्या? तो ये संयुक्त राष्ट्र महासभा जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस किया है, इसी के द्वारा स्थापित किया गया था 1964 में, और ये एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। ये जो संस्था है ये विकासशील देशों में व्यापार, निवेश और विकास के अवसरों को अधिकतम करने का प्रयास करता है। इसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति की गई है रेबेका ग्रीनस्पैन की, और ये बनी है इस संगठन की पहली महिला अध्यक्ष। जैसे कि जो नकोजी अंकोजी है, नाइजीरिया से बिलोंग करती हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला और पहली अफ्रीकी बनी है। Soma Mandal steel authority of India limited यानी कि सेल की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला है। क्लेयर कोनोर, ये एमसीसी यानी कि मैरी लिबॉन क्रिकेट क्लब, इसके 233 साल के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला बन गई हैं। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बार बार इसलिए रिवाइज कराती हूँ ताकि कोई भी चीज़ आप लोगों के दिमाग से स्किप ना होने पाए। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्राणवायु देवता पेंशन योजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। यदि आप लोगों को याद होगा तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में जो हरियाणा गवर्नमेंट है इसके द्वारा ऑक्सीवन योजना लाई गई है। इसी ऑक्सीवन योजना के तहत अब इसने एक पेंशन भी शुरू कर दी है, प्राणवायु देवता योजना। इसके तहत होगा क्या कि हरियाणा में ऐसे वृक्ष जिनकी उम्र 75 साल हो चुकी है, 75 साल के जो ऊपर के वृक्ष हैं, इनके रखरखाव के लिए, मतलब कि इन वृक्षों की केयर करने के लिए हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा पच्चीस सौ रुपये की वार्षिक पेंशन दी जाएगी और इसे ही नाम दिया गया है प्राणवायु देवता पेंशन योजना। इसके लिए हरियाणा के सभी शहरों में पाँच एकड़ से सौ एकड़ तक की भूमि पर ऑक्सीवन सॉरी ऑक्सीवन लगाए जाएंगे और इसी की जो केयर करेगा प्रति पेड़ पच्चीस सौ रुपये ये पेंशन के रूप में मिलेगा हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। तो वृक्षों को लेकर के राज्य सरकारें काफ़ी अलर्ट है। जैसे कि कल ही मैंने आप लोगों को बताया था कि हाल ही में जो महाराष्ट्र गवर्नमेंट है इसने हाल ही में अपने वृक्ष संरक्षण अधिनियम 1975 में संशोधन किया है, जिसके तहत अब यहाँ ऐसे वृक्ष जिनकी उम्र 50 साल से ऊपर की हो चुकी है इन्हें हेरिटेज यानी कि विरासत के रूप में घोषित किया जाना है। यहाँ हम बात कर रहे हैं हरियाणा की, तो हरियाणा से रिलेटेड कुछ करंट के क्वेश्चन हैं, जैसे कि एयर टैक्सी सर्विस की शुरुआत हिसार से, प्रोजेक्ट एयर केयर गुड़गांव से, ऑक्सीजन ऑन व्हील्स करनाल से, और हाल ही में यहाँ स्थानीय लोगों को, मतलब कि प्राइवेट जॉब में स्थानीय लोगों को 75% का आरक्षण दिए जाने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय तैराकी महासंघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय तैराकी महासंघ के अध्यक्ष ये बन गए हैं हुसैन अल मुसाल्लम, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। अब यदि हम बात करें इसी अंतर्राष्ट्रीय तैराकी महासंघ यानी कि इंटरनेशनल स्विमिंग फेडरेशन की, इसकी स्थापना जुलाई 1908 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर स्थित है लॉजन स्विट्जरलैंड में। यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो ग्रेग बार्कले, ये इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी कि आईसीसी के अध्यक्ष हैं और ये न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं। यदि हम बात करें नरिंदर बत्रा की, ये भारतीय मूल के हैं और किसके अध्यक्ष हैं? ये हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के अध्यक्ष। यदि हम बात करें गियानी इन्फेंटिनो की, तो ये फीफा के अध्यक्ष। अगला है, हाल ही में फाल्कन क्लॉज नामक अभ्यास अमेरिका और किस देश के बीच शुरू हुआ है? तो इसकी शुरुआत अमेरिका और सऊदी अरब की सेना के बीच की गई है। तो उसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक्सरसाइज का नाम आप याद रख सकते हैं, फाल्कन क्लॉज फोर, जो कि सऊदी अरब और अमेरिका के बीच आयोजित किया गया है। सऊदी अरब की यदि हम बात करें तो ये है भारत की लोकेशन और ये है सऊदी अरब। इसकी कैपिटल क्या है? तो ये है रियाद। करेंसी तो ये है सऊदी रियल। सऊदी अरब से रिलेटेड अब मैं आप लोगों को कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट बताने जा रही हूँ जो कि करंट से ही रिलेटेड है। देखिए, जो सऊदी अरब है इसने अभी हाल ही में जलवायु परिवर्तन यानी कि क्लाइमेट चेंजेस की समस्या से निपटने के लिए किसकी शुरुआत की है? ग्रीन इनिशिएटिव पहल की शुरुआत की है, जिसके तहत जो सऊदी अरब है ये क्या करेगा, पूरे सऊदी अरब में 10 लाख से अधिक वृक्ष ये लगाएगा यहाँ ग्रीनरी को बढ़ावा देने के लिए। साथ ही जो सऊदी अरब है ये एक शहर बनाने जा रहा है। शहर कैसा होगा? जीरो कार्बन शहर। जीरो कार्बन शहर ये क्या होगा? तो ये ऐसा शहर बनाने जा रहा है बिना कार का और बिना रोड का। अब जब कारें नहीं होंगी, रोड नहीं होंगे, तो यहाँ कारें चलेंगी भी नहीं और जिससे कि यहाँ कार्बन का उत्सर्जन ये ज़ीरो हो सकेगा, ताकि यहाँ जलवायु परिवर्तन की समस्या को कंट्रोल करने में ये अपना योगदान दे सके। और इस डेवलपमेंट का नाम क्या रखा गया है? The line. तो ये काफ़ी अच्छी पहल है सऊदी अरब की, ये आप याद रखेंगे। और अभी हाल ही में सऊदी अरब के द्वारा पहली बार यहाँ महिलाओं को सशस्त्र बल में प्रवेश की अनुमति भी दे दी है। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2020 में यानी कि लास्ट ईयर ही मिनियापोलिस में जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या का एक वीडियो फिल्माने के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? या आप केवल इतना याद रख सकते हैं कि 2021 का ये जो पुलित्जर पुरस्कार है ये किसे दिया गया है? ये दिया गया है डार्नेला फ्रेजियर को। यदि आप इस इमेज को देख पा रहे होंगे तो ये न्यूज़ लास्ट ईयर काफ़ी सुर्खियों में रही है। ये है क्या? तो जिस व्यक्ति को इस पुलिस वाले ने गर्दन से दबाया है ये अफ्रीकी अमेरिकी समुदाय का व्यक्ति है और इसका नाम क्या है? इसका नाम है जॉर्ज फ्लॉयड। जिस अधिकारी ने, जिस पुलिस अधिकारी ने इसे अपने पैरों से दबाया है, घुटनों से दबाया है, इनका नाम है डेरेक चाउविन। ये पूरा मुद्दा है क्या? तो देखिए, ये जो जॉर्ज फ्लॉयड हैं ये रहते तो ह्यूस्टन में हैं। ह्यूस्टन ये वही ह्यूस्टन है जहाँ हाउडी मोदी कार्यक्रम का आयोजन किया गया था एनआरजी स्टेडियम में। तो ह्यूस्टन में रहते हैं, लेकिन ये काम के सिलसिले में कहाँ आए थे? मिनियापोलिस।
ये नाम जो आप लोगों को लिखा दिख रहा है ये है मिनेपोलिस, जहाँ ये आए थे और यहाँ एक रेस्टोरेंट में ये बतौर सिक्योरिटी गार्ड का काम किया करते थे। तो जब ये अपने इस रेस्टोरेंट में काम कर रहे थे तब इस पुलिस अधिकारी डेरेक चाउविन के द्वारा इन्हें हिरासत में लेने का प्रयास किया गया। इन पर आरोप ये लगाया गया कि इन्होंने यानी कि जॉर्ज फ्लॉयड ने बीस डॉलर, बीस डॉलर कहने का मतलब है कि लगभग पंद्रह सौ, लगभग पंद्रह सौ रुपये के फर्जी नोट के जरिए इन्होंने किसी दुकान में खरीदारी की कोशिश की है। तो ये इनके हाथ नहीं आए तो इन्हें अपने घुटनों के बल पर ऐसे ज़मीन में लिटा दिया और इसके बाद इनकी डेथ हो गई। जब इनकी डेथ हुई तब इनके ज़ुबान से जो लास्ट वर्ड निकले थे ये था आई कांट ब्रीथ, मतलब कि मैं सांस नहीं ले पा रहा हूँ। बस यही मुद्दा बन गया। अमेरिका में लगातार इस मुद्दे को लेकर के प्रदर्शन किए गए और बड़े-बड़े पोस्टर लगाए गए आई कांट ब्रीथ को लेकर के, और इसने एक हिंसक रूप ले लिया था। काफ़ी जगह अमेरिका में कर्फ्यू लगाने की स्थिति भी आ गई थी। हालांकि ये अभी करंट का ही क्वेश्चन है कि ये जो पुलिस अधिकारी है जिनके द्वारा इनकी मौत हुई थी, इन्हें पूरी तरह से दोषी करार दे दिया गया है। तो यहाँ से मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि ये जो पूरा सीन रहा, जितनी भी ये पूरी स्टोरी रही, इसके लिए वीडियो फिल्माने के लिए प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार जो कि जीत लिया है डार्नेला फ्रेजियर ने। यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो डेविड डियोप, इन्होंने 2021 का अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार अपने नाम किया है। अभिजीता गुप्ता जो कि मैथिली शरण गुप्त जी की बेटी हैं, इनकी उम्र है सात साल, ये दुनिया की सबसे कम उम्र की लेखक बन गई हैं। मारिके लुकास रिजनोवेल्ड 2020 का इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ इन्होंने अपने नाम किया था। ये बिलोंग करती है नीदरलैंड से और इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ जीतने वाली ये विश्व की सबसे कम उम्र की महिला भी हैं। इस पुरस्कार की कैटेगरी में आप चाहें तो एक और नाम याद रख सकते हैं, ये है मेघा राजगोपालन का, जो कि भारतीय मूल की पत्रकार हैं। इसके अलावा दो अन्य हैं जिन्होंने जिनजियांग क्षेत्र, ये कहाँ स्थित है? तो ये चाइना का एक प्रांत है जो कि सबसे ज़्यादा चर्चे में रहता है। यहाँ उइघर मुसलमानों को प्रताड़ित किया जाता है। तो इस क्षेत्र में नज़रबंदी शिविरों को उजागर करने के लिए इन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की थी, जिसके लिए इन्हें अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए पुलिस पुलित्जर पुरस्कार दिया गया है। बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस से कब मनाया गया? तो ये 12 जून को हर साल मनाया जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 12 जून को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस मनाया जाता है। इसने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की जिसमें ये बताया गया कि करीब 16 करोड़ बच्चे ये बाल श्रम का शिकार हैं। बाल श्रम कहने का मतलब है कि ऐसे बच्चे जो कि पढ़ने लिखने की उम्र में बचपन से ही काम में लग जाते हैं, कईयों की तो मजबूरी उन्हें खींच कर ले जाती है। तो इसी के लिए इसने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें कि इसे एक चिंता का विषय बताया है। तो बाल श्रम ये मानसिक और शारीरिक दोनों तरीकों से बच्चों को बहुत कमज़ोर कर देता है, बहुत नुकसान पहुंचाता है। पिछले चार साल में पचासी लाख बाल श्रमिक बढ़ गए हैं और हर साल इसमें लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इसी के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए ये दिवस 12 जून को हर साल मनाया जाता है। इस बार की थीम थी act now end child labour. और यहाँ बाल श्रम की बात की जा रही है तो एक नाम तो आप लोगों के दिमाग में ज़रूर याद आना चाहिए। किनका नाम? कैलाश सत्यार्थी का नाम। कैलाश सत्यार्थी ये है कौन? तो ये बचपन बचाओ आंदोलन के प्रणेता है, जिसके लिए इन्हें 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ ही किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था? नोबेल शांति पुरस्कार से। इन्होंने हाल ही में एक ट्वीट किया है, इसी पर इन्होंने चिंता जताई है और कहा है कि हम 160 मिलियन बच्चों को चाइल्ड लेबरिंग के लिए कैसे छोड़ सकते हैं, वे किनके बच्चे हैं, क्या वे हमारे बच्चे नहीं हैं? तो इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। इसके लिए इन्होंने ट्वीट भी किया था। इनका नाम आप याद रखेंगे, कैलाश सत्यार्थी बचपन बचाओ आंदोलन के प्रणेता हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ के फिर से महासचिव ये फिर से बनने जा रहे हैं एंटोनियो गुटेरस। दो नाम में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, एक है एंटोनियो कोस्टा जो कि पुर्तगाल के प्राइम मिनिस्टर हैं, यहाँ हम बात कर रहे हैं एंटोनियो गुटेरस की। हालांकि ये भी पुर्तगाल से ही बिलोंग करते हैं। तो ये फिर से यूनाइटेड नेशन के महासचिव बनने जा रहे हैं। यूनाइटेड नेशन की स्थापना ये हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में, इसलिए हम 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे के रूप में मनाते हैं। भारत इसका मेंबर है और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में स्थित है। यदि हम बात करें टेड्रोस अधानोम की, तो ये हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के महानिदेशक, जबकि जो डेविड मलपास हैं ये है वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष। अगला है दक्षिणी अफ्रीका की सैंतीस वर्षीय महिला जिनका नाम है गोसियामे। इसने एक साथ कितने बच्चों को जन्म देकर के वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है? तो आप शॉक्ड हो जाएंगे, आप लोगों ने न्यूज़ सुनी भी होगी। इन्होंने एक साथ दस बच्चों को जन्म देकर के एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। अभी लास्ट मंथ ही एक न्यूज़ देखने को मिली थी जिसमें कि माली की एक महिला थी जिन्होंने एक साथ नौ बच्चे को जन्म दिया था और अब एक नई न्यूज़ निकल करके सामने आ रही है जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं। यह साउथ अफ्रीका की महिला जिनका नाम है गोसियामे। इन्होंने एक साथ दस बच्चों को जन्म दिया है और इन दस बच्चों में सात लड़के हैं और तीन लड़कियां हैं। मतलब बताओ भला, ये तो कमाल ही है, एक ही बार में ये फुर्सत हो चुकी हैं और अपनी क्रिकेट टीम इन्होंने तैयार कर ली है। तो एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड है दस बच्चों को एक साथ जन्म देने का। अगला क्वेश्चन है, कॉर्सेरा द्वारा जारी किए गए ग्लोबल डिजिटल स्किल रिपोर्ट 2021 में कौन सा देश टॉप पर है? इसमें टॉप पर रहा है स्विट्जरलैंड। कॉर्सेरा ने ये जो अपनी रिपोर्ट जारी की है इसमें ये बताया गया है कि मशीन लर्निंग और मैथ जैसे फील्ड में अच्छी स्किल होने के बावजूद भारत इस क्षेत्र में पीछे है। तो भारत की क्या रैंकिंग है? भारत इसमें 67 प्लेस पर रहा है। डिजिटल स्किल रिपोर्ट में टॉप पर स्विट्जरलैंड रहा है। स्विट्जरलैंड की लोकेशन आप देख सकते हैं, यूरोप का एक देश है। इसकी कैपिटल है बर्न, करेंसी स्विस फ्रैंक। इसे आप करंट से रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि हाल ही में जो स्विट्जरलैंड है इसने फेस को कवर करने पर, मतलब कि पब्लिक प्लेस पर फेस कवर करने को लेकर के इसने पूरी तरह से इसे बैन कर दिया है। किसी भी तरह से आप फेस को कवर नहीं कर सकते हैं पब्लिक प्लेसेस पर।
यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, इसमें टॉप पर नॉर्वे है, इंडिया की रैंकिंग 142 है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में टॉप पर जापान है, इंडिया की रैंकिंग 84 है। ये अप्रैल 2021 की रैंकिंग में आप लोगों को बता रही हूँ पासपोर्ट इंडेक्स में, जबकि जनवरी में जो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स रिलीज़ किया गया था, इसमें इंडिया की रैंकिंग 85 बताई गई थी। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था, इसका राइट आंसर इसराइल था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, गूगल ने दुनिया की सबसे लंबी किस अंडर सी केबल का निर्माण करने की घोषणा की है? तो देखिए, कल मैंने ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से पढ़ाया था कि सबसे लंबा अंडर सी केबल गूगल बनाने जा रही है, लेकिन यहाँ क्वेश्चन मैंने दूसरे फॉर्मेट में रखा है। आप लोगों को ये बताना है कि गूगल के द्वारा बनाई जा रही सबसे लंबी अंडर सी केबल का नाम क्या है। कल मैंने नाम बताया भी था। इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.